श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आज मैं pradeep mishra महाराज के बताए अनुसार 21 दिसंबर प्रदोष शिवरात्रि का उपाय लेकर आई हूँ। ये इस साल का आखिरी प्रदोष शिवरात्रि है, तो इस उपाय को जरूर करिएगा। 24 घंटे में आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। रोग मुक्ति के लिए, शादी ब्याह के लिए, घर प्राप्ति के लिए, किसी के लिए भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। आज इस प्रकार से जल चढ़ाना है कि वो ओम की आकृति बन जाए। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस तरीके से आप लोग जल चढ़ाएंगे। तो सबसे पहले अशोक सुंदरी में जल चढ़ाना है, उसके बाद गणेश जी में चढ़ाना है, उसके बाद फिर से अशोक सुंदरी में चढ़ाना है, उसके बाद कार्तिकेय में चढ़ाना है। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को बताती हूँ। तो सबसे पहले हमें अशोक सुंदरी में जल चढ़ाना है, उसके बाद गणेश जी में चढ़ाना है, उसके बाद फिर से अशोक सुंदरी में चढ़ाना है। जब अशोक सुंदरी में चढ़ाएंगे उसके बाद फिर से गणेश जी में चढ़ाना है, उसके बाद फिर से अशोक सुंदरी में चढ़ाने के बाद हमें कार्तिकेय में जल चढ़ाना है। ये देखिए, तो लगातार हमें ऐसे चढ़ाते रहना है, जल का धार बिल्कुल भी टूटना नहीं चाहिए। उसके बाद हमें शिवलिंग में जल चढ़ा देना है, उसके बाद नाग देवता में भी जल चढ़ाना है।
तो
बचे हुए जल को नाग देवता में चढ़ाना है और फिर से शिवलिंग में चढ़ाना है। तो इस प्रकार से आप आज के दिन इस उपाय को जरूर करिएगा, आपकी सभी मनोकामनाएं जरूर पूर्ण होंगी। तो ये था आज का 21 दिसंबर का प्रदोष शिवरात्रि उपाय। इस उपाय को आप जरूर करिए। तो ये था पहला उपाय और दूसरा उपाय भी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इस उपाय को आप साल भर भी कर सकते हैं, आपकी सभी मनोकामनाएं जरूर पूर्ण होंगी। अब बताती हूँ दूसरा उपाय। दूसरा उपाय शमी पत्र वाला है। एक शमी पत्र को शिवलिंग के ऊपर रखिएगा इस प्रकार से, और दूसरा शमी पत्र वहाँ चढ़ाना है जहाँ हम शिवजी में जब जल चढ़ाते हैं, जहाँ से पानी गिरता है, तो यहाँ पर हमें रख देना है। ये देखिए, यहाँ पर हमें शमी पत्र रख देना है। ये था दूसरा उपाय। और चलिए आपको बताती हूँ तीसरा उपाय। तो यहाँ पर हमें एक चावल लेना है मनोकामना के लिए, उसे शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है। तो ये था तीसरा उपाय। चलिए अब चौथा उपाय भी बता देती हूँ। यहाँ पर मैं खड़ा मूंग ले ली हूँ। ये था चौथा उपाय। आप इन सभी उपायों को करके आप अपनी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं। और अपने हाथों से ऐसे शिवलिंग को दबाना चाहिए और तीन उंगलियों से तिलक करना चाहिए और अपने माथे में लगा लेना चाहिए। तो इन सभी उपायों में से आपको जो भी उपाय सरल लगे उस उपाय को कर लीजिएगा, आपकी सभी मनोकामनाएं जल्द से जल्द जरूर पूर्ण होंगी।
ये।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपका दिन शुभ रहे।